Hello everyone, good morning, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे weekly current affairs के बारे में, जो कि पिछले एक वीक का होगा। यानी फ्रेंड्स 5 जुलाई से लेकर के 11 जुलाई तक के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बने उनमें से जो भी चुनिंदा क्वेश्चंस हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि यहाँ पे जो भी मैं क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगा वो काफ़ी चुनिंदा प्रश्न आने वाले हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि किस देश में सूअरों की प्रजाति में जी फोर नामक वायरस पाया गया। चाहो तो इस पूरे वीडियो को आप सेट के थ्रू लगा सकते हो। लास्ट में कमेंट्स करके बता दीजिए कि आपने आउट ऑफ 35 से कितना स्कोर किया। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पे हमारा राइट आंसर क्या होगा कि किस देश की सूअरों की प्रजाति में जी फोर नामक एक नया वायरस पाया गया। वायरस का जब भी नाम आता है तो बस डायरेक्ट आप अब तो याद रख लो यार कि चाइना। ठीक है, फिर से चाइना में एक नया वायरस जो कि जी फोर नामक वायरस पाया गया जिसमें सूअरों की प्रजाति में। ठीक है फ्रेंड्स, कभी-कभी हो सकता है ये भी पूछ ले कि ये कहाँ पे यानी कि चाइना के किस प्रांत में हुआ था, तो ध्यान रहेगा कि चीन के हैबे और सोडेग प्रांत में ये पाया गया। ठीक है फ्रेंड्स, चाइना से रिलेटेड हम लोगों ने और भी कुछ डिस्कस किया था पिछले वीक में, जो कि मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। जैसे कि चाइना ने हाल ही में बेईदू सैटेलाइट का सफल परीक्षण किया था और साथ ही साथ मानव रहित सबमर्सिबल जो कि एक हायुद फर्स्ट नाम से लॉन्च किया, जो कि सबमरीन, ये वो सबमरीन है फ्रेंड जो कि रिकॉर्ड कायम किया मैरियाना ट्रेंच तक पहुंचने वाला, और ये मानव रहित है। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि भारतीय रेलवे ने किस नाम से 2.8 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी चलाकर इतिहास रचा। काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है, आने वाले रेलवे एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान में रखेंगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शेषनाग। ठीक है फ्रेंड्स, शेषनाग की लंबाई कितनी है 2.8 किलोमीटर, जो कि अब तक का सबसे बड़ा ये मालगाड़ी ट्रेन हो चुका है इंडिया का। ठीक है फ्रेंड्स, अब ऐसे बात करूं कि ये कब, ये इसने किसका रिकॉर्ड तोड़ा है, तो ये भी आप याद रखिएगा, सुपर एनाकोंडा का रिकॉर्ड तोड़ा। यानी कि अगर कह सकते हैं कि इससे पहले जो था वो कौन था, तो बी ऑप्शन देख सकते हैं, सुपर एनाकोंडा का जो पछाड़ करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से एक क्वेश्चन हम और डिस्कस कर लेते हैं। बात कर रहे हैं रेलवे के बारे में, तो देखिए भारतीय रेलवे का जो अभी हेडक्वार्टर है वह कहाँ पे, न्यू दिल्ली में पड़ता है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, तो वी के यादव। ये दोनों पॉइंट्स आप याद रख सकते हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ नामक एक मेगा ट्री प्लांटेशन ड्राइव किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया। क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, तो इसका right answer option number A यानी कि दिल्ली। ठीक है friends, option A will be correct answer. और ये 10 जुलाई से शुरू होगा और चूंकि बीस जुलाई सॉरी छब्बीस जुलाई तक ही चलने वाला है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अब सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये आती है कि इसका मेन पर्पस क्या है, इसका उद्देश्य क्या है। तो नई दिल्ली में और पूरे भारत में हरित आवरण को बढ़ावा देने के लिए, वायु प्रदूषण को कम करने के लिए इसका स्टार्ट किया जा रहा है, यानी कि इस जो भी ये पर्यावरण जो कि कैंपेन चलाया जा रहा है इसके लिए। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस वैश्विक संगठन ने ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग, जिसको हम लोग शॉर्ट में जिम कह सकते हैं, रिपोर्ट जारी किया।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यूनेस्को। ठीक है friends, option B will be correct answer. UNESCO ने वैश्विक शिक्षा निगरानी रिपोर्ट जारी किया है। इससे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस रिपोर्ट के अनुसार 40% गरीब देश कोविड नाइन्टीन के संकट के दौरान जोखिम के शिक्षार्थियों का समर्थन करने में विफल रहे हैं। ठीक है, ये इसके साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पे यूनेस्को के बारे में, तो यूनेस्को की स्थापना 1945 में की गई थी, जिसका हेडक्वार्टर वर्तमान में पेरिस में पड़ता है। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। अगला पॉइंट जो कि इसरो से संबंधित है कि इसरो के मंगलयान ने किस ग्रह के सबसे बड़े प्राकृतिक उपग्रह, जिसको फोबोस कहते हैं, इसके चित्र लिए हैं। हाल ही में ये बात आई है फ्रेंड्स कि इसरो के जो मंगलयान था जिसको लॉन्च किया गया था, इसरो के मंगलयान ने किस ग्रह के सबसे बड़े प्राकृतिक उपग्रह का, यानी कि इसका नाम है फोबोस। अब आपको ये बताना है कि फोबोस किसका एक मून है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है फ्रेंड्स, जिनमें से जो फोबोस है इसका हाल ही में इसरो का जो मंगलयान था इसने एक पिक्चर लिया। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, किसने पीवी सिंधु और सुनील छेत्री की उपस्थिति में फिट है तो हिट है इंडिया कार्यक्रम लॉन्च किया? तो फिट है तो हिट है इंडिया हाल ही में जो कार्यक्रम लॉन्च किया गया वो किया गया किरण रिजिजू के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। सबसे पहले बात करते हैं कि किरण रिजिजू है कौन। तो देखिए केंद्रीय खेल एवं युवा मंत्री जो है यह है किरण रिजिजू जी। ठीक है, जैसा कि आप पिक्चर स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब मैं बात करूं फ्रेंड्स कि ये जो उद्घाटन किया गया किसकी उपस्थिति में किया गया, तो ये पीवी सिंधु और सुनील छेत्री की उपस्थिति में किया गया। इसका उद्देश्य क्या होगा, तो स्कूली बच्चों को कोरोना वायरस में, ठीक है फ्रेंड्स, स्कूली बच्चों को कोरोना वायरस में फिट रहने के लिए प्रेरित करना इस कार्यक्रम का मेन पर्पस है। आई होप कि यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट ये कह रहे हैं कि किस राज्य की सरकार ने भूमिहीन किसानों के लिए बलराम योजना लॉन्च की है। तो बताएं फ्रेंड्स कि किस राज्य की सरकार ने भूमिहीन किसानों के लिए बलराम योजना लॉन्च की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उड़ीसा की सरकार ने। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि उड़ीसा राज्य की सरकार ने जो भूमिहीन किसान होंगे उनको फसल ऋण मुहैया कराने के उद्देश्य से बलराम योजना स्टार्ट करी है। और साथ ही साथ ये भी लक्ष्य रखा गया कि सरकार अगले दो वर्षों तक, यानी कि अगले दो वर्षों में कुल सात लाख भूमिहीन किसानों को कृषि ऋण प्रदान करेगा, ये इसका लक्ष्य रखा गया। तो ये तो बात होगी उड़ीसा से। अब हम लोग यहाँ पे फ्रेंड्स एक और बात कर लेते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें कि उड़ीसा के राज्यपाल कौन है तो गणेशी लाल है, यहाँ के सीएम कौन है नवीन पटनायक जी, और लोकसभा में सीटों की संख्या बीस दी गई है और राज्यसभा में सीटों की संख्या दस है। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखिए अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि किसानों के लिए ई किसान धन ऐप खालिस्तान के द्वारा लॉन्च किया गया, यानी कि किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया किसानों के लिए ई किसान धन ऐप। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा जो कि H D F C. Option B will be correct answer, H D F C bank ने इसको लॉन्च किया। ठीक है फ्रेंड्स, कृषि प्रथाओं और बैंकिंग सेवाओं पर आवश्यक सभी जानकारी के लिए एक संतुलित जो कि समाधान प्राप्त करने के लिए, प्रदान करने के लिए इसको लॉन्च किया गया। तो ये पॉइंट्स आप याद रख सकते हैं, ठीक है। ऑप्शंस भी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में आईएमएफ के अनुसार दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश कौन सा बना है? क्या होगा क्वेश्चन का राइट आंसर कि आईएमएफ के अकॉर्डिंग दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार करने वाला देश कौन बन गया? तो राइट आंसर होगा अपना Bharat. Option D will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं बात करता हूँ कि सबसे पहले नंबर पे कौन है। तो आईएमएफ के अनुसार सबसे पहले नंबर पे चाइना, सेकंड नंबर पे जापान, थर्ड नंबर पे स्विट्जरलैंड और उसके बाद रूस और फिफ्थ नंबर पे हमारा देश भारत है। तो ये पॉइंट्स आप याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या कह रहा है। ऑल इंडिया रेडियो ने अपना पहला समाचार पत्रिका कार्यक्रम जिस किस भाषा में प्रसारित किया? तो हाल ही में ऑल इंडिया रेडियो ने अपना पहला समाचार पत्रिका का कार्यक्रम को प्रारंभ किया है, कि किस भाषा में प्रसारित किया है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि Sanskrit. Option D will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि इस प्रसारण का नाम क्या रखा गया, तो संस्कृत साप्ताहिक नाम दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। और इसे हर शनिवार को फ्रेंड्स ध्यान रखना है, इसे हर शनिवार को ऑल इंडिया रेडियो के एफएम न्यूज़ चैनल 100.1 मेगाहर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी पर सुनाया जाएगा। तो ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 जुलाई 2020 को किस राज्य के रीवा जिले में एशिया के सबसे बड़े सौर संयंत्र का उद्घाटन करेंगे? तो देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन मैंने पहले ही लिख रखा था, जो कि सात जुलाई के करीब लिखा था। तो उसमें आपको बता दूं कि यहाँ पे बात की गई थी दस जुलाई को, जो कि हाल ही में उद्घाटन किया जा चुका है। आई होप कि आपको ये पता होगा, लेकिन नहीं पता तो आप स्क्रीन पे पिक्चर भी देख सकते हैं। इसमें आपको दिख सकता है कि कितना ज़्यादा, यानी कि एशिया का सबसे बड़ा फ्रेंड्स ये सौर संयंत्र लगाया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, जो कि कहाँ पे लगाया गया तो ये भी आप याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के फ्रेंड्स, ठीक है, मध्य प्रदेश के रीवा जिले में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रखना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आने वाले पेपर के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक है, यहाँ से मैं आपको क्लियर करता हूँ। देखिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसको 750 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा सौर संयंत्र का ये उद्घाटन राष्ट्र को समर्पित किया गया। ठीक है, साथ ही अगर बात करें फ्रेंड्स यहाँ हिमाचल प्रदेश के बारे में, तो हिमाचल प्रदेश से एक सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ ये आई है कि सभी घरों को गैस कनेक्शन, यानी कि ये कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट जो गैस कनेक्शन है सभी घरों को देने वाला ये पहला राज्य बन चुका है। ठीक है, साथ ही अगर बात करें यहाँ पर बिहार के बारे में, तो मैं आपको बता दूं कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा गरीब कल्याण रोजगार की शुरुआत की गई है खगड़िया जिले में, तो ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जैसे कि मध्य प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, लालजी टंडन जी, और यहाँ के सीएम कौन है, शिवराज सिंह चौहान। लोकसभा में सीटों की संख्या उनतीस दी गई है और राज्यसभा में सीटों की संख्या ग्यारह, तो ये भी पॉइंट्स याद रखना है। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए क्या है, भारत और अफगानिस्तान के बीच हाल ही में शैक्षिक अवसंरचना के विकास के लिए कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए गए?
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पांच समझौते किए गए। ठीक है फ्रेंड्स, भारत और अफगानिस्तान के बीच हाल ही में पांच समझौते किए गए। क्लियर, तो ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या है कि हाल ही में उपराष्ट्रपति जो कि नायडू जी के द्वारा यानी कि वेंकैया नायडू ने पहला भारतीय social media super app launch किया, जिसका नाम क्या है? तो इसको हाल ही में लॉन्च किया, इसका नाम है Elements. Option number B will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, इस ऐप में क्या हुआ कि वीडियो ऑडियो कॉलिंग की सुविधा दी गई है। साथ ही साथ फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये है कि ये पूर्णतः भारतीय है और इसका डाटा सर्वर भी भारत में ही स्थित है। इस तरह से कह सकते हैं कि ये पूरा मेड इन इंडिया के तहत बनाया गया, मेड इन इंडिया पहल के तहत बनाया गया। तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे और साथ ही साथ इसको आप डाउनलोड करके यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक है, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन मैंने खुद पर्सनली यूज़ किया, बहुत अच्छा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य, जिसे हाल ही में राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड किया गया किया जा रहा है, तो ये किस राज्य में स्थित है? आने वाले पेपर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। डायरेक्ट ये पूछा जा सकता है कि देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य जो है किस राज्य में स्थित है, जिसे हाल ही में जो कि बनाया गया राष्ट्रीय उद्यान। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Assam. Option B will be correct answer, याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो ये घोषणा की गई वो छः जुलाई को किया गया और यहाँ के जो असम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल ने ये घोषणा की है। क्लियर। अब बता बात करते हैं यहाँ पे असम से कुछ पॉइंट्स, जैसे कि असम की राजधानी दिसपुर होती है। यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल हैं जगदीश मुखी और सीएम के बारे में आपको बता दिया सर्बानंद सोनोवाल। लोकसभा में सीटों की संख्या चौदह दी गई और राज्यसभा में सीटों की संख्या सात है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, सात। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसे वर्ष 2020 के पीसी महालनोबिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो 2020 का जो पीसी महालनोबिस सम्मान दिया गया वो किसे दिया गया? तो इसका राइट आंसर होगा Chakravarti Rangarajan. Option C will be correct answer. अब बात करते हैं कि चक्रवर्ती रंगराजन हैं कौन, तो ये आरबीआई के पूर्व पूर्व गवर्नर थे, ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है friends, option C will be correct answer. आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, आपको ये बताना फ्रेंड्स कि प्रत्येक वर्ष जो हम लोग मनाते हैं राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, वो कब मनाया जाता है? ठीक है, ध्यान से नीचे कमेंट्स करके बताएगा और वो क्यों मनाया जाता है, किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है। देखते हैं कितने लोग बताते हैं। मैंने पिछले वीक में आपको इसके बारे में डिस्कस किया था। ठीक है, तो फिलहाल देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन उपचार सुविधा Sardar Patel Covid care centre and hospital का उद्घाटन किस शहर में किया गया? ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा कि विश्व का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन उपचार सुविधा Sardar Patel Covid care centre and hospital का उद्घाटन किस शहर में किया गया? नई दिल्ली में इसका स्टार्टिंग किया गया। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे। ठीक है, और यह इसका उद्घाटन दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल के द्वारा किया गया, तो ये भी पूछा जा सकता है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है फ्रेंड्स कि इंतजार आपका सोशल मीडिया अभियान किस राज्य के पर्यटन बोर्ड द्वारा शुरू किया गया? तो हाल ही में इंतजार आपका सोशल मीडिया जो कैंपेन चलाया गया है फ्रेंड्स, ये किसके द्वारा चलाया गया ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा Madhya Pradesh, option B will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, राज्य में पर्यटकों की आकर्षित करने के लिए मध्य प्रदेश जो पर्यटन बोर्ड है उन्होंने एक सोशल मीडिया अभियान स्टार्ट किया जिसका नाम रखा गया इंतजार आपका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि किस देश ने सफलतापूर्वक अपना खुफिया उपग्रह ओफेका सॉरी ओफेक 16 लॉन्च किया। तो ओफेक 16 किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ध्यान रखिएगा ओफेक 16 जो लॉन्च किया गया ये इसराइल के द्वारा किया गया। Option number C will be correct answer. और ये इनका फ्रेंड्स एक खुफिया जो कि उपग्रह, ठीक है, इसराइल ने पामाचिम एयरबेस से अपना खुफिया एयरबेस ओफेक 16 को लॉन्च किया। और पूछा सकता है कि किससे के द्वारा लॉन्च किया गया, तो आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि लो अर्थ ऑर्बिट, ठीक है, जिसको एल ई कहा गया, लो अर्थ ऑर्बिट में सफलतापूर्वक लॉन्च किया। ठीक है, और एक चीज़ और याद रखिएगा कि ओफेक 16 जो है ओफेक श्रृंखला का जो कि फ्रेंड्स बारहवां उपग्रह है। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा डेटा सेंटर योटा, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये किया गया एन एम वन होना चाहिए था, ठीक है, एन एम वन, ठीक है, सुधार कर लीजिएगा। योटा एन एम वन नाम से किस शहर में शुरू किया गया जो कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा डेटा सेंटर होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि मुंबई। ठीक है friends, option D will be correct answer, जो कि 7 जुलाई 2020 को वर्चुअल उद्घाटन इसका किया गया। इसका वर्चुअल उद्घाटन जो महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे, ठीक है, उद्धव ठाकरे के द्वारा किया गया और जो कि फ्रेंड्स केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद की उपस्थिति में ये किया गया। तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखेंगे। काफ़ी धांसू बिल्डिंग है, आप इसको देख सकते हैं फ्रेंड्स जो कि पिक्चर में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि किस राज्य की सरकार ने नेकर सम्मान योजना की शुरुआत करी है? तो हाल ही में नेकर सम्मान जो योजना है ये किसके द्वारा शुरू की गई है? तो इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक के सरकार के द्वारा शुरू की गई है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होगा। अब बात करते हैं कि ये जो योजना है ये किससे रिलेटेड होगा, तो राज्य के बुनकरों को सहायता प्रदान करने के लिए जो कि नेकर सम्मान योजना शुरू की गई है। अब थोड़ी जानकारी कर्नाटक से आप बटोर लेते हैं। देखिए कर्नाटक के वर्तमान में राज्यपाल हैं वजुभाई वाला। यहाँ की अगर बात करें कि वर्तमान में सीएम कौन है तो वी एस येदियुरप्पा। लोकसभा में सीटों की संख्या 28, राज्यसभा में सीटों की संख्या 12। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, भारत के छाछठवें ग्रैंड जो शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं वो कौन है? भारत के छाछठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो कि फ्रेंड्स बी यानी कि G Akash. Option B will be correct answer. G Akash Tamil Nadu से बिलोंग करते हैं, याद रखेंगे। ये तो बात होगी छाछठवीं। अगर पूछ ले फ्रेंड्स जो कि इनसे पहले यानी कि जो कि अगर यहाँ पे जो देख रहे हैं चौंसठवीं कौन थे तो पृथु गुप्ता, ठीक है, ये चौंसठवें थे, ये भी आप याद रखेंगे, पृथु गुप्ता चौंसठवें थे। अगर पूछ ले पैंसठवें कौन थे तो रौनक सावधानी जो कि पैंसठवें थे, ठीक है फ्रेंड्स, रौनक सावधानी ये पैंसठवें थे। तो इन तीनों को भी आप याद रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या, एफ वन ऑस्ट्रेलियाई, ठीक है फ्रेंड्स, फार्मूला वन ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2020 खिताब किसने जीता है?
ये खिताब जीता है जो कि फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए यानी कि Valtteri Bottas. Option A will be correct answer. Most important question होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सेकंड रैंक पे बात करें तो सेकंड रैंक पे कौन रहे, तो ये देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि जो वाल्टेरी बोटास है ये किस देश से बिलोंग करते हैं, तो ये फिनलैंड से बिलोंग करते हैं, पूछा जा सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। अच्छा, इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था, तो इसका आयोजन किया गया था ऑस्ट्रेलिया के स्पीलबर्ग में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया के स्पीलबर्ग में। सेकेंड रैंक जो मिला है चार्ल्स लेस्कर को मिला है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल होगा यहाँ पे, सेकेंड रैंक ये है। फर्स्ट रैंक तो बोटास को मिला लेकिन सेकेंड रैंक इनको मिला। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला पॉइंट क्या कह रहा है, हाल ही में किस बैंक ने लोन का इंस्टेंट अप्रूवल देने के लिए लोन इन सेकेंड्स सेवा लॉन्च किया है? तो बताए फ्रेंड्स कि लोन इन सेकेंड जो सेवा लॉन्च किया था वो किस बैंक के द्वारा शुरू किया गया? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि यस बैंक के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है कि ग्राहकों को उनकी वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए कागज रहित तरीके से ऋण प्रदान करना है, ठीक है, और वो तुरंत ऋण प्रदान करने के लिए इसको स्टार्ट किया गया। तो आई होप कि आपको यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं और आपको ये क्वेश्चन जरूर पसंद आ रहे होंगे फ्रेंड्स। अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमें मोटिवेट मिले। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस राज्य की मुख्यमंत्री ने document scanning app self scan launch किया? तो ये हाल ही में लॉन्च किया गया सेल्फ स्कैन नाम का एप्लीकेशन, और ये किसके द्वारा लॉन्च किया ये आपको बताना। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, ठीक है, ममता बनर्जी के द्वारा ये लॉन्च किया गया। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा किस देश में श्री सप्त सप्तमी गुरुकुल संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है? तो ये हाल ही में की गई है भारत सरकार के द्वारा किस देश में? इसका करेक्ट आंसर होगा Nepal. Option D will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये नेपाल में कहाँ पे होगा, तो नेपाल में इलम ज़िले में होगा। नेपाल के इलम ज़िले में, जो कि 1.94 करोड़ रुपए की लागत से चार मंजिला जो कि ये बनाया गया। और इसकी जो आधारशिला रखी गई थी यानी इसकी नींव जो रखी गई थी वो 2009 में ही रखी गई थी। अब आप सोच सकते हैं कि इसका काम कितना स्पीड चल रहा था कि अब ये जाकर के पूरा हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, 2009 में इसकी जो कि नींव रखी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन सा राज्य सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करने वाला पहला राज्य बन गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि उड़ीसा। ठीक है फ्रेंड्स, उड़ीसा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जो कि सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करने वाला पहला राज्य बन गया। One of the most important question बन सकता है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में चीन ने किस नाम से संचार उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया? तो हाल ही में फ्रेंड्स चीन ने एक संचार उपग्रह को लॉन्च किया जो कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट कह सकते हैं, और ये सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है Epistar six D. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय कृषि अनुसंधान अनुसंधान संस्था झारखंड की नई इमारतों का नाम बदल करके रखा गया, क्या कर दिया गया?
इसका नाम बदल करके फ्रेंड्स रखा गया डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, इनके नाम पर रखा गया। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर का। सबसे पहले बात करते हैं कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी कौन है। देखिए फ्रेंड्स, ये भारतीय जनसंघ के संस्थापक थे और इनकी जो हाल ही में 119वीं जयंती मनाई गई 6 जून को, सॉरी 6 जुलाई को, तो उन्हीं उसी दिन इनका नाम यानी कि ये जो नाम है इसका चेंज कर दिया गया था इनके नाम पर। तो आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और साथ ही इनके नाम पर एक और जी की चीज़ किया गया था फ्रेंड्स कि जो कोलकाता पोर्ट आप देखते हैं, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट, उसकी डेढ़ सौवीं जो जयंती पूरी हुई थी उसके उपलक्ष्य में भी इन्हीं के नाम पर पोर्ट का नाम चेंज कर दिया गया था। तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बनता है कि भारत के गोल्डन बर्ड विंग तितली का वैज्ञानिक नाम क्या है जिसे हाल ही में सबसे बड़ी तितली का दर्जा दिया गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ट्रॉइडस आइकस, ठीक है friends, option number A will be correct answer. अगर बात करें फ्रेंड्स इसमें पंख की लंबाई के बारे में, तो मादा के लिए पंख की लंबाई एक सौ चौरानवे एम एम रखा गया और जो नर के लिए जो पंख की लंबाई है वो एक सौ नब्बे एम एम रखा गया। और ये जो दर्जा किया गया फ्रेंड्स यानी कि सबसे बड़ी तितली का दर्जा जो दिया गया वो कहाँ पे दिया गया, तो उत्तराखंड में, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा उत्तराखंड में, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में किस देश के द्वारा बलि जानवरों की ऑनलाइन बिक्री और खरीद के लिए डिजिटल हॉट लॉन्च किया गया। सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पे हॉट नहीं हार्ट होना चाहिए था, इसको आप थोड़ा सा सुधार करेंगे, यहाँ पे हार्ट होना, ठीक है, हार्ट होगा, हॉट नहीं। तो देखिए डिजिटल हाट जो लॉन्च किया गया वो किसके द्वारा, तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि बांग्लादेश के सरकार के द्वारा लॉन्च किया। इसका उद्देश्य क्या होगा, तो देखिए फ्रेंड्स इस मंच का जो उद्देश्य है कोरोना महामारी के दौरान पशु किसानों और व्यापारियों को वित्तीय नुकसान से बचाना, यानी कि फ्रेंड्स जो भी चीज़ें खरीदना होगा, यानी कि जो भी बलि वाले पशु के होंगे, जैसे कि मान के चलिए ईद हुआ, बकरीद हुआ, उस टाइप के जो भी चीज़ें होंगी आप उनको ऑनलाइन खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन बेच सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन जो कि डिजिटल हाट लॉन्च किया, ठीक है, इसको थोड़ा सा आप मिसप्रिंट है ये सुधार कर लीजिएगा, डिजिटल हाट होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि हाल ही में गुजरात सरकार ने रक्षा के लिए, ठीक है फ्रेंड्स, खालिस्तान के आपको बताना है कि गुजरात सरकार ने किसके अधिकारों की रक्षा करने के लिए पाँच सदस्यीय आयोग का गठन किया। तो ये हमें बताना है कि किसके अधिकारों की रक्षा करने के लिए पाँच सदस्यीय आयोग का गठन किया। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आदिवासियों के अधिकारों को जो कि फ्रेंड्स रक्षा करने के लिए पाँच सदस्यीय आयोग का गठन किया गया, ठीक है। और ये निर्णय जो है किसके द्वारा लिया गया, तो मुख्यमंत्री विजय रूपानी की अध्यक्षता में ये लिया गया। तो ये पॉइंट्स आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए क्या, इंटरनेट की दिग्गज कंपनी गूगल ने अपने गूगल प्लस प्लेटफॉर्म को किस नाम से रिलॉन्च किया। तो जैसा कि आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि गूगल प्लस पिछले वर्ष यानी कि दिसंबर 2019 में शटडाउन किया जा चुका था और वो फिर यूज़ नहीं किया जा सकता था, लेकिन अब इसे नए इस प्लेटफॉर्म को नए सिरे से लॉन्च किया गया और ये इसका रिलॉन्च करने का जो नाम है ये क्या है, किस नाम से रिलॉन्च किया गया। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए यानी कि Google currents. Option number A will be correct answer. तो ये आप याद रखेंगे, हो सकता है कि पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, इंडियन ग्लोब वीक 2020 सम्मेलन कहाँ आयोजित कराया गया? इंडियन ग्लोब वीक 2020 का सम्मेलन जो हुआ ये कहाँ पे कराया गया? तो ब्रिटेन में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, याद रखेंगे। ये इंपॉर्टेंट क्यों होता है फ्रेंड्स कि इसका देखिए थीम सबसे पहले आपको बता दूं, इस थी, इसकी थीम क्या रही। इसका थीम यह be the revival India and a better new world, इसका थीम था। और इस वर्चुअल सम्मेलन में मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान जिसको नेवर सीन बिफोर कार्यक्रम भी लॉन्च किया था, इसका आयोजन किया था, तो ये भी आप याद रखेंगे, नेवर सीन बिफोर। ठीक है फ्रेंड्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि किसे वर्ष 2020 का ईयू ग्रीन बिल्डिंग लीडरशिप का अवार्ड दिया गया। तो ईयू ग्रीन बिल्डिंग लीडरशिप का अवार्ड जो मिला है वो किसे मिला है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति को। Option A will be correct answer, याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपके लिए छोटा सा क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, आपको ये बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक जो समिति इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है, ये आप नीचे मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि किस भारतीय को ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? तो फ्रेंड्स अगर बात करें इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर की ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Sachin Awasthi. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि सचिन अवस्थी हैं कौन, तो नेशनल मीडिया क्लब के ये अध्यक्ष हैं, ये आप याद रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में 35 मैंने क्वेश्चन जो भी आपके साथ डिस्कस किया वो मोस्ट इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चन था। आने वाले एग्जाम्स के लिए यहाँ से डेफिनेटली कुछ ना कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आप इन सभी को याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही यहाँ पे अच्छे अच्छे मैंने क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। और साथ साथ फ्रेंड चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह की और वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलती रहे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.